नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Study Method चैनल पर। हम देख रहे थे जो प्रवक्ता परीक्षा हुई थी 2016 की, ये हुई थी आपकी 1 फरवरी 2019 को, ठीक है। इसका हिस्ट्री का हम जो था पूरा ऑप्शनल जो ये पेपर था 125 क्वेश्चन इसमें आए थे, उन्हें पूरे सॉल्व कर रहे थे। 20 क्वेश्चन हमने फर्स्ट पार्ट में देख लिए हैं, आइए उससे आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 से, ये देखिए क्वेश्चन नंबर 21 है आपका। गांधी जी गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी? सही आंसर है आपका सी, रविंद्रनाथ टैगोर ने, ठीक है। जो महात्मा की उपाधि दी गई थी वो रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा दी गई थी। एक चीज़ और ध्यान रखिए इसमें, जो आपके रविंद्रनाथ टैगोर जी को कहा जाता है गुरुदेव, ठीक है, तो गुरुदेव जो इन्हें उपाधि दी थी वो दी थी गांधी जी ने, ठीक है। ये उल्टा याद रखिएगा, गांधी जी को महात्मा की दी थी रविंद्रनाथ टैगोर ने और रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की दी थी महात्मा गांधी ने, ठीक है। ये उपाधि ध्यान रखिएगा। इसके अलावा एक दो क्वेश्चन और देख लीजिए जो आए हुए हैं, मैं बता देता हूँ। गोपाल कृष्ण गोखले से ये आपके एक तो पूछा जाता है सर्वेंट सोसाइटी ऑफ इंडिया, ठीक है, सर्वेंट सोसाइटी ऑफ इंडिया, इसकी स्थापना किसने की थी? इसमें की थी आपने गोपाल कृष्ण गोखले ने। और किस सन में की थी ये भी पूछा जाता है, ये पूछा ये की थी इन्होंने 1905 में, ठीक है। ये क्वेश्चन आया हुआ है 1905 वाला, और ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है इनसे, ठीक है। उसके अलावा इनके ऑप्शन में एक सी आर दास, मोतीलाल नेहरू बचे हैं, इन्होंने सी आर दास के साथ मिलकर आपको पता है 1923 में स्वराज पार्टी की स्थापना की थी, 1923 में स्वराज पार्टी की, ठीक है। उसके अलावा आपके बीजी तिलक बचे, इसे मैं आगे बता दूंगा, ठीक है। उसके बाद ये क्वेश्चन नंबर 22, बराबर समूह में सिंह गुफा पर अशोक का अभिलेख उत्तीर्ण नहीं है। अच्छा, ये पूछा हुआ है जो बराबर की समूह की गुफा है उन पर अशोक का उत्तीर्ण नहीं है। सही आंसर है इसका सी, लोमस ऋषि गुफा। ये आपकी लोमस ऋषि गुफा है, ये आपकी उससे संबंधित थी दशरथ से, ठीक है। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जो ये आपके अशोक थे, अशोक के पुत्र थे दशरथ, इन दोनों में बहुत समानता थी, इनसे क्वेश्चन आता है, ठीक है। ये पूछा जाता है कि अशोक के बाद बौद्ध धर्म का प्रचार किसने किया, ये सबसे अधिक बौद्ध धर्म पे है ना किसने वो रखता था, मान्यता रखता था, तो आपको ध्यान रखना है दशरथ को, ठीक है। इन्होंने क्या है, ये बराबर पूछा हुआ है, एक तो ये बराबर की पहाड़ियाँ हैं, ठीक है, मैं यहाँ लिख देता हूँ अगर आपको साफ दिखाई नहीं दे रहा होगा, और एक आपको नागार्जुन की पहाड़ियाँ, ठीक है, ये दोनों पहाड़ियाँ याद रखनी है, ठीक है। इन दोनों पहाड़ियाँ, दोनों है बिहार में, और इन दोनों पहाड़ियों पर इन्होंने अशोक ने और दशरथ ने गुफा बनवाई थी, ठीक है, चट्टानों को काट के उसमें लोग निवास करते थे, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, अन्य धर्मों के, आजीवक धर्मों के, सभी धर्मों के वे निवास करते थे भिक्षु, ठीक है। तो ये गुफाएं ये अलग से पूछी जाती हैं कि बराबर की गुफाएं कहाँ हैं, तो बिहार में। किसने बनवाई थी? अशोक ने, ठीक है। इन पर चित्रण हुआ है। बाकी ये देख लीजिएगा इनमें कौन कौन सी गुफाएं, कर्ण चोपड़ा हो गया, सुदामा हो गया, विश्व झोपड़ी होगी, इस तरह। क्वेश्चन नंबर 23 देखिए, श्यायवाद किस धर्म से संबंधित है? सही आंसर हो जाएगा आपका सी, जैन धर्म से। आपको पता है इसे अनंतवाद भी या श्यायवाद कोई भी पूछा जाए तो आपका जैन धर्म हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 24 देखिए, निम्नलिखित मुगल शासकों में से कौन वीणा बजाने का शौकीन था?
सही आंसर हो जाएगा आपका इसका बी, औरंगज़ेब, ठीक है। देखिए इसमें दो तीन चीज़ रखनी है आपको याद ना। एक तो जो वीणा बजाने में तो आपको पता चल गया औरंगज़ेब, एक जो एक आता है क्वेश्चन संगीत का विरोध किसने किया था, संगीत पर बैन किसने लगाया था, ठीक है। तो ये लगाया था खुद औरंगज़ेब ने, खुद वीणा बजाते थे पर बैन लगाया था, ठीक है, संगीत पे। और एक चीज़ इससे संगीत से और याद रखिए, क्वेश्चन आते हैं कि संगीत पे जो सबसे ज़्यादा पुस्तकें लिखी गई है ना, पुस्तकें, वो किसके समय लिखी गई है, तो वो औरंगज़ेब के समय लिखी गई थी, ठीक है। ये तीन क्वेश्चन इससे ध्यान रखने हैं जो पूछे जाते हैं। और एक और क्वेश्चन याद रख लीजिएगा, अब ये वीणा बजाना आ गया तो मैं बता दूँ आपको, एक तो औरंगज़ेब आपको याद हो गया, और यहाँ से याद रखिएगा आप एक समुद्रगुप्त, जो एनिसेंट हिस्ट्री थी उसमें समुद्रगुप्त रहे हैं शासक, वो भी वीणा बजाने के शौकीन थे, उनके सिक्कों पर वीणा बजाते हुए उन्हें दर्शाया गया है, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर पच्चीस, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है, वीणा का समुद्रगुप्त का भी। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ चौरासी में डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना की थी? सही आंसर है सी, आपके थे बाल गंगाधर तिलक। इन्होंने आपके चिपलूकर और नाम जोशी के साथ मिलकर इसकी स्थापना की थी दक्कन एजुकेशन सोसाइटी की। ये क्वेश्चन यूपी के किसी अन्य एग्जाम में भी आया था अभी, ये आपका पूछ लिया था उन्नीस में जब पेपर हुआ था, तो इसमें पूछा था प्रवक्ता में, उसके बाद भी, इसलिए दक्कन एजुकेशन सोसाइटी का याद रखिएगा, संबंध था बाल गंगाधर तिलक से, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर आपका छब्बीस देखिए, भारतीय उपमहाद्वीप में से निम्नलिखित से किस स्थल पर सर्वप्रथम होमिनिड जीवाश्म की खोज हुई है? सही आंसर हो जाएगा डी, हथनोरा। ये नया क्वेश्चन है। इसके अलावा ये तो याद रहेगा आपको, एक और याद रखिएगा, ये जो ये पूछा हुआ है ना आपका नवादा टोली, ये क्वेश्चन एमपी पीसीएस में भी आया हुआ है और यूपी में भी आया हुआ है। एक बार तो क्वेश्चन आया है कि नवादा टोली जो यूपी में आया है, नवादा टोली किस स्थान पर है, तो आपका मध्य प्रदेश, ठीक है। यूपी भी ऑप्शन में था पर यूपी के पेपर में मध्य प्रदेश है इसका नवादा टोली, ठीक है। और एक इसकी खोज पूछी है किसने की थी नवादा टोली, वो थे सांकलिया, ठीक है। इससे दो क्वेश्चन आए हैं, इस तरह से मैंने बता दिया है। और ऊपर ये तो आपको देख ही लिया आपने, होमोनिड जीवाश्म कहाँ पे मिला, हथनोरा में। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, चोल प्रशासन में उदासीन वरियम किस विभाग से संबंधित था? सही आंसर है सी, विदेशी विभाग से, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, वर्ष उन्नीस सौ तेरह में Hindi association of the Pacific coast of America का अध्यक्ष कौन बना था? सही आंसर है ए, सोहन जी भाकना। मैंने इसका फर्स्ट क्वेश्चन था जो इस पेपर का, इससे पिछले वीडियो में बताया था, उसमें आपको इसके पूरा बताया था डिटेल में। देखिए वहाँ से सीधा क्वेश्चन यहाँ पे आ गया। ये उन्नीस सौ तेरह आपका था, ये जो संस्था का नाम था यही बाद में गदर पार्टी बनी थी, ठीक है। मैंने आपको बताया था गदर पार्टी, सन याद रखना है, कहाँ पे बनी थी याद रखना, सैन फ्रांसिस्को यूएसए, ठीक है, यूएसए में सैन फ्रांसिस्को वहाँ पे। और इसमें जो इसके अध्यक्ष बने थे, जो शुरू में इसकी स्थापना की थी, वो तो की थी सोहन सोहन सिंह भाकना जी ने, ठीक है। और लाला हरदयाल इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी उन्होंने। ये भी बहुत पूछा जाता है, कभी कभी ये ऑप्शन में नहीं होता, सीधा लाला हरदयाल होता है, तो यही सही आंसर हो जाएगा।
ठीक है। मैं इसलिए आपको पूरा डिस्क्राइब करके बनाता हूँ, ये क्वेश्चन घूम फिर के ऐसे ही आते हैं, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर आपका उनतीस, वर्ष 1901 में सिंचाई आयोग के अध्यक्ष कौन था? तो सही आंसर हो जाएगा आपका सी, सर सी स्कॉट मोनिक्रिफ, ठीक है। ये जो 1901 है आपको पता है कार्यकाल करजन का था, ठीक है। इसने काफ़ी सुधार किए थे उस टाइम पे, इससे क्वेश्चन आते रहते हैं। सन भी याद रखिएगा, तीन चीज़ याद रखनी है आपको। देखिए एक तो क्वेश्चन ये आज आ गया, मैं सारे बता देता हूँ। जैसे 1901 में सिंचाई विभाग या सिंचाई आयोग हो गया, और इसके आपके ये देख लिया आपने सर कॉलिन स्कॉट याद रख लेना, कॉलिन स्कॉट हो गया, ठीक है। एक क्वेश्चन तो आपका यहाँ से कंप्लीट हो गया। अब अन्य देख लीजिए जो पूछा जाता है। देखिए एक इन्होंने 1902 में पुलिस सुधार किया था, जो पुलिस सुधार किया था उसके पूछे जाते हैं कौन अध्यक्ष नियुक्त हुए थे, तो वो थे एंड्रयू फ्रेजर, फ्रेजर से याद रखना, ठीक है। ये पुलिस का याद हो गया, आगे ये भी पूछा जा सकता है। फिर उसके बाद 1902 में ही इन्होंने विश्वविद्यालय आयोग बना था, ठीक है। विश्वविद्यालय समिति बनाई गई थी आयोग गठित करने के लिए, उसके थे विश्वविद्यालय के लिए रेले, थॉमस रेले है या बस आप रेले याद रखिए, ठीक है। तो ये हो गया आपका 1902 में। और इसी से एक क्वेश्चन आया था, वो याद रखिएगा, 1902 में इन्होंने सिफारिश की थी रेले ने, और इसी की सिफारिशों को 1904 में विश्वविद्यालय अधिनियम पास हो गया था, ठीक है। तो उस क्वेश्चन ने पूछा था, हुआ था कि विश्वविद्यालय अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ, तो 1904 में, इसी से ही ध्यान रखिएगा, ठीक है। और एक आपको और याद रखने हैं वो अकाल आयोग के, जो अकाल समिति बनाई थी इन्होंने, वो उसके थे मैक मैकडोनल्ड। देखिए मैंने आपको चार बताए हैं, इसे तो याद रखने की ट्रिक ये है कि आप ये याद रखिए। देखिए अकाल है ना, अकाल में भूख लगती है, अकाल पड़ता है, तो मैकडोनल्ड आपने देखा है ना, इसका वो आता है बर्गर आता है, तो इससे आपको याद रहेगा। अकाल से तो मैकडोनल्ड याद रखना। एक आपको पुलिस याद रखना, सीधा ऐसे याद रखिए पुलिस फ्रेजर, और एक आपको विश्वविद्यालय का रेले, ये दो ये याद रखने हैं। एक अकाल का मैकडोनल्ड हो गया, मैकडोनल्ड से याद रखिए मैकडोनल्ड, और एक आपका ये आपका चौथा पूछा हुआ ही है सिंचाई का, ठीक है। इसके कौन थे? ये सर स्कॉट कॉलिन मोनक्रिफ, ठीक है। इस तरह मैं आपको देखिए ये जो मैंने बताया आपको चार पॉइंट, ये किसी न किसी पेपर में पूछे हुए हैं। आज इसमें इस तरह पूछा है, कल को दूसरे में पूछेगा, इसलिए आप चारों को नोट करके याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर तीस देखिए, वैदिक काल में निष्क क्या था? सही आंसर हो जाएगा इसमें आपका सी, आभूषण। देखिए ये जो निष्क था, जब ये वैदिक काल में पूछेंगे ना, वैदिक काल में तो निष्क था गले का आभूषण, ठीक है। जैसे आजकल हार पहनते हैं ना, तो ये गले का आभूषण था। तो वैदिक काल में जब क्वेश्चन आएगा तो निष्क था आभूषण, और बाद में चल के निष्क है ना, निष्क आपके सिक्के भी हो गए थे, ठीक है, निष्क प्रकार के सिक्के चले थे, तो इसलिए वैदिक काल में पूछे तो आभूषण आएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर इकतीस, स्वराज मेरा जन्म से अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूंगा, ये किसने दिया था कथन? ये आपका था बाल गंगाधर तिलक का। देखिए तिलक बहुत इंपॉर्टेंट है, इनसे तीन क्वेश्चन आ गए हैं, पहले आया था, फिर दक्कन एजुकेशन सोसाइटी का आया था, फिर आ गया है। कुछ मैं इसके बारे में आपको बता देता हूँ, चार पांच चीज़ें ना इनके बारे में, फिर आप भूलेंगे। देखिए दो तो इन्होंने पत्र पत्र या पत्रिका शुरू करी थी, केसरी।
और मराठा। तो तो ये याद रखने हैं आपको जो इनके हैं। एक इनकी बुक याद रखनी है जो काफ़ी पूछी जाती है, और ख़ासकर जो आपके ऑब्जेक्टिव एग्जाम होते हैं ग्रुप सी के, उसमें बहुत पूछे जाते हैं। गीता रहस्य किसकी पुस्तक है? तो आपकी बाल गंगाधर तिलक की है, ठीक है। एक याद रखना। एक आपको याद रखना, इन्होंने शिवाजी और जो गणपति महोत्सव आज होते हैं ना आजकल महाराष्ट्र में आपने देखा हो गणपति महोत्सव बहुत बड़ा होता है, ये दोनों बाल गंगाधर स्टार्ट नहीं, इनके टाइम पे ही स्टार्ट हुए थे, ठीक है। इन्होंने ही इसमें महत्वपूर्ण भूमिका थी शिवाजी महोत्सव और गणपति महोत्सव में आज महाराष्ट्र में जो मनाए जाते हैं। उसके अलावा एक क्वेश्चन और है, इससे याद रखिएगा, ये तो आपने देख ही लिया था दक्कन एजुकेशन सोसाइटी पीछे। और एक क्वेश्चन जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो पूछा जाता है, वो पूछा जाता है भारतीय अशांति का जनक, भारतीय अशांति का जनक, ये ध्यान रखिएगा, ये वर्ड यूज होता है इनके लिए, तिलक के लिए, ठीक है। और इन्हें कहा किसने था, ये भी बहुत बार पूछा हुआ था, वो थे वैलेंटाइन सिरोल। चिरोल भी लिखा लिखा रहता है कहीं कहीं पे, सिरोल, ठीक है, फिर सिरोल याद रखना, वैलेंटाइन सिरोल। इन पे इन्होंने मानहानि का केस भी किया था बाल गंगाधर तिलक ने सिरोल पे, क्योंकि इन्होंने भारतीय अशांति का जनक कहा था, ठीक है ना। ये क्वेश्चन कम से कम चार पांच बार आया हुआ है जो मैंने अभी आपको बताया है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर आपका बत्तीस, बाबर की मृत्यु किस स्थान पर हुई थी? सही आंसर है आपका सी, आगरा में। देखिए इससे बाबर से आपको दो तीन चीज़ याद रखनी है। एक तो आपको इनके आगरा में मृत्यु हुई थी, बाद में इनकी जो पत्नी थी मुबारक यूसुफ जई, ये दिया हुआ है मुबारक यूसुफ जई, ये इनकी अस्थियाँ काबुल, अस्थियाँ नहीं कहेंगे सॉरी, ये इनके जो थे बचे हुए शेष वो यहाँ से आगरा से निकाल कर काबुल ले गई थी, वहाँ पे इन पे मकबरा इनका दफन किया गया था, ठीक है। कहाँ पे? काबुल में, ये ध्यान रखना। पहले कहाँ पे किया गया था? मृत्यु हुई थी आगरा में, वहीं पे दफन हुए थे, बाद में आपको काबुल ले गए थे। ये एक चीज़ तो आपको इनसे ये याद रखनी है जो क्वेश्चन इनसे पूछा जाता है बाबर से। इसके अलावा इससे पहले हमने जो अभी पेपर सोल्व किया है आर ओ आर ओ के मेंस का घटनाचक्र से ही, उसमें एक क्वेश्चन आया हुआ था कि बाबर की जो इनकी पुस्तक है बाबरनामा, जो कि इन्होंने तुर्की में लिखी थी, तुर्की भाषा में, उसका इंग्लिश अनुवाद किसने किया था? तो उनका भी नाम याद रखना है, लीडेन वे रस्किन, ठीक है, ये याद रखना है। और आपको पता है इसी से ही फारसी में अनुवाद किया था अब्दुल रहीम खाने खाना ने, ठीक है, अब्दुल रहीम खाने खाना ने इनका फारसी में अनुवाद किया था बाबरनामा का, और अंग्रेजी में अनुवाद किया था लेडिन वे रस्किन ने, ठीक है। ये क्वेश्चन आया हुआ है, किसी ने वीडियो नहीं देखी है तो आरओ का पेपर भी आप देख लीजिए। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर तैंतीस, निम्नलिखित किस वेद में आहुति बलिदान संबंधित सूत्र समाहित है? सही आंसर हो जाएगा इसमें आपका। आपको पता है जो बलिदान के लिए जो भी है ये कर्मकांड है जो भी आपके यजुर्वेद में है, ठीक है। तो ये हो गया आपके चार वेद हैं, आपको पता ही है, ठीक है। और जो बलिदान हो गया वो यजुर्वेद में हो गया। और इसके ये याद रखिए यजुर्वेद के कर्मकांडों को संपन्न कराने वाले पुरोहित को कहा जाता था अधर्व्यु। अगर आपको साफ नहीं दिख रहा है तो ये कहा जाता है, ठीक है, मैं लिख देता हूँ अधर्व्यु।
ये याद रखना है, ठीक है। चलिए ये आ गया है तो मैं आपको यहीं पे इनके बता देता हूँ सभी के, क्योंकि ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं कि इनके पुरोहितों को क्या कहा जाता था। तो आपने देख लिया, यजुर्वेद के तो कहा जाता था अधर्यु, ऋग्वेद का भी पूछा हुआ है, उसे कहा जाता था होता, और सामवेद को कहा जाता था उद्गाता, ठीक है। इनके पुरोहितों को बोला जाता था, सामवेद के पुरोहित को होता और साम सॉरी ऋग्वेद के होता और सामवेद के उद्गाता, और अथर्ववेद को कहा जाता था जो इनका पुरोहित था ब्रह्मा, या ब्रह्मा भी कह सकते हैं, ब्रह्मा, ठीक है। और यजुर्वेद का अधुर्यु। चारों याद रखिएगा, नोट डाउन करके आगे भी पूछे जा सकते हैं। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर चौंतीस, बंगाल विभाजन के बाद पूर्वी बंगाल का प्रथम गवर्नर कौन बना था? तो सही आंसर हो जाएगा आपका ए, ब्लॉमफील्ड फुल्लर, ठीक है, ये याद रखिएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर पैंतीस, निम्नलिखित में से कलकत्ता विश्वविद्यालय का प्रथम भारतीय उप कुलपति कौन था? तो इसके ऑप्शनों के अनुसार तो जाएगा ए आशुतोष मुखर्जी, वरना पहले इनके जो थे भारतीय वो थे गुरुदास बनर्जी, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। कलकत्ता विश्वविद्यालय जो अठारह सौ सत्तावन में हुआ था, बना था, उसके जो प्रथम भारतीय उपकुलपति, क्योंकि कुलपति तो जो थे वो तो अंग्रेजी रहते थे, उपकुलपति बने थे पहले भारतीय गुरुदास बनर्जी, और इन ऑप्शन में गुरुदास बनर्जी नहीं है तो हो जाएगा आशुतोष मुखर्जी, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर छत्तीस आपका, ये शिवाजी से पूछा हुआ, शिवाजी का राज्याभिषेक कहाँ पर हुआ, कहाँ और कब हुआ था? तो सही आंसर है आपका डी, रायगढ़ में। रायगढ़ इनकी राजधानी भी थी, ये भी याद रखिएगा। जो ग्रुप से के पेपर है उसमें पूछा जाता है कि शिवाजी की ने राजधानी किसे बनाया था, तो रायगढ़ को, ठीक है। और सन था सोलह सौ चौहत्तर, सोलह सौ अस्सी में इनकी डेथ हो गई थी, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर आपका सैंतीस, किस उपनिषद में चारों आश्रमों का सर्वप्रथम उल्लेख है? सही आंसर है सी, जाबलोपनिषद। ये क्वेश्चन अभी तो आया नहीं है किसी अन्य एग्जाम में, जैसे हम UP P C S R O देते हैं या फिर बी ओ या लेखपाल, जो भी पेपर देंगे आप, पर अब आने लगा है। उससे पहले आपका छांदोग्य उपनिषद पूछा गया है कि तीन आश्रमों का उल्लेख किसमें है, ठीक है। तीन आश्रमों का पूछा हुआ है, तीन आश्रमों का था आपका छांदोग्य में और चारों आश्रमों का है आपका जाबलोपनिषद में, ठीक है। इसमें चारों आश्रम थे ना आपके, एक ब्रह्मचर्य था, एक गृहस्थ था, एक वानप्रस्थ था, एक संन्यास था। एक चीज ध्यान रखिएगा, ये थे, देखिए मैं ये चीज बता देता हूँ उनकी, इसमें बताया गया है कि जब से आप पैदा हुए हैं पच्चीस साल तक आप ब्रह्मचर्य में रहेंगे, ठीक है। फिर आप पच्चीस से पचास साल तक गृहस्थ जीवन में रहेंगे, फिर वानप्रस्थ पचास से लेके पिछहत्तर तक वनों में जीवन व्यतीत करेंगे, और फिर संन्यासी रहेंगे आप पिछहत्तर से लेके सौ तक, ठीक है। उस टाइम के अनुसार इन्होंने सौ वर्ष सौ वर्ष की एज रखी है, ठीक है। रूसी ऋषि मुनि हुआ करते थे, इतनी एज नॉर्मल थी भी, ठीक है। तो सौ वर्ष के अनुसार इन्होंने इस तरह बांटा था चार आश्रमों में, और जिनका उल्लेख मिलता है जापलो उपनिषद में। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर अड़तीस, अशोक के किस अशोक के किस अभिलेख में दक्षिण भारत के पांच राज्यों का उल्लेख मिलता है? देखिए इसका आंसर हो जाएगा ए बी और सी बी। आपको दो याद रखने हैं, एक तो सेकंड और एक थर्टीन, ठीक है। थर्टीन में कलिंग का उल्लेख भी मिलता है, कलिंग पे युद्ध हुआ था तो उसका काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कलिंग की वजह से।
थर्टीन। और इसमें आपके जो इसके पांच जो पड़ोसी जिनकी सीमा लगती थी अशोक के राज्य से, उनका उल्लेख भी मिलता है और एक सेकंड अभिलेख में मिलता है, ठीक है। दो तो याद रखने हैं। इसके अलावा मैं आपको यहीं पे जल्दी से बता देता हूँ जो आपको याद रखने हैं। जो शिलालेख या अभिलेख वन था जो, वो याद रखना है, वो था आपका पशुवध से, पशुवध से। और जो अभी सेकंड देखा है हमने जिसमें उल्लेख है, इसमें पशु चिकित्सा की बात की गई है, ठीक है, जिसे जितने पशु पक्षी हैं इनके बारे में चिकित्सा की बात की गई है इसमें। बस ये क्वेश्चन ये आया हुआ है अभिलेख वन का, पशुवध किसमें था, तो अभिलेख एक में। और इसके अलावा एक और याद रख लीजिएगा बारह, उसमें धार्मिक सहिष्णुता की बात की है, ठीक है, जो आजकल भारत में बताई जाती है ना, हमारे लोकतंत्र का मूल मंत्र है धार्मिक सहिष्णुता, तो ये इसके अभिलेख बारह में बताई गई है, ठीक है। और ये ये भी ध्यान रख लीजिएगा अगर आपको याद रख सकते हैं तो, चोल, पांड्य, सातीपुत्र, केरल पुत्र और ताम्रपर्णी जिसे श्रीलंका कहा जाता था, ये इन पांच का उल्लेख था इसमें, ठीक है। कभी क्वेश्चन आ जाए तो अब गलत नहीं होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर उनतालीस, प्रथम अखिल भारतीय महिला सम्मेलन किस वर्ष हुआ था? तो सही आंसर है ए उन्नीस सौ सत्ताईस में। ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन है, ऐसे याद रखना पड़ेगा, फैक्ट से रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर चालीस देखिए, निम्नलिखित में से कौन स्वतंत्र अवध प्रांत का संस्थापक था? सही आंसर है आपका बी, शहादत अली खान बुरहानुल मुल्क, इनका पूरा नाम था, सऊद खां के नाम से याद रखिएगा, सादत खां के नाम से, ठीक है। बस इतना याद रख लीजिएगा, इसी से याद रहेगा। और इन्होंने एक सन और याद रख लीजिएगा, सत्रह सौ बाईस में की थी, ठीक है। और इसकी स्थापना अवध की स्वतंत्र घोषित कर दिया था और राजधानी बनाई थी फैजाबाद। और जो वर्तमान है अभी आ, मई 2020 चल रहा है, और सॉरी जून जून एक जून लग गया है उससे। तो जो ये फैजाबाद थे, जो फैजाबाद है, ये आपका वर्तमान में डिस्ट्रिक्ट था एक UP का, ठीक है, पिछहत्तर डिस्ट्रिक्टों में से। अब याद रखिएगा इसका नाम बदल के हो गया है अयोध्या, ठीक है। अब फैजाबाद कोई डिस्ट्रिक्ट नहीं बचा है, इसका नाम बदल के अयोध्या डिस्ट्रिक्ट कर दिया है, ठीक है। ओके, थैंक यू दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं। अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, like and share, thank you.